नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आप सबका अचूख समाचार में रक्त दान की तरहें प्लाजमा दान भी महादान है कोविट नाइंटीन से संक्रमित मरीज ही ठीक होकर प्लाजमा डोनेट करके दूसरे संक्रमित की जान बजा सकते हैं इसी विशय में आज हम बात कर रहे हैं हमारी महमान नीमा पंत जी से नीमा पंत सीनियर नर्सिंग ओफिसर हैं SGPGI लखनों में नीमा जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल अचूख समाचार में सबसे पहले आप बताईए लोगों के अंदर प्लाजमा देने के प्रती काफी सारी अधूरी जानकारी हैं और इस वज़े से उनके मन में प्लाजमा देने के लिए डर भी है तो आज आप हमारे दर्शकों को हमारे चैनल के द्वारा बताईए कि कैसे क्या गाइडलाइन है प्लाजमा डोनेट करने की जी बिलकुल धन्यवाद मदू जी तो शुरुआत मैं तुम्हें यह कहना चाहूंगी आईए हम भी प्लाजमा डोनेट करें थमती हुई सांसों को एक नई आस दें आजकल मैं देख रही हूँ कि काफी सोशल वर्कर या काफी लोग दिमांद कर रहे हैं कि प्लाजमा चाहिए और एक सही जानकारी का होना अतदिक अवश्यक है मैं पहले अपने शोताओं को यह बताना चाहूंगी कि मैं स्टी पीजियाए में जिगत 26 सर्चों से काम कर रही हूँ मैं एक वोलंटरी ब्लड डोनर भी हूँ अपनी बेटी के और अपने बर्सदे में हमेशा ब्लड डोनेट करती हूँ और प्लाजमा की बात है क्यूंकि कोवीड में आएं इसकी सारी गाइस और दीजे बेलकül फ़रक हैं तो प्लाजमा के बारे में जो भाहम Carroll है आपके बहुत बढ़िया एक जिशे लिया है मदू जी कि प्लाजमा के बारे में जो भाहमपिया है जो इतनी लोगों को पता नहीं है, मैं उसके बारे में कुछ बताना चाहूंगी कि कौन प्लाजमा दे सकता है और कौन नहीं दे सकता। सबसे पहले तो बात यह है कि जब भी कुछ प्लाजमा देने के लिए डोनर की हम बात करते हैं, हमें पहले यह देखना है कि जो भी डोनर है देने के लिए जाएगा, उसके पास COVID-19 की एक निगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए, पहले पॉजिटिव रिपोर्ट उसको हुआ है, उसके बात COVID-19 निगेटिव की रिपोर्ट होनी चाहिए, जिससे हमें मालूम होगा कि जो यह है, एक्सुटेवल बंदा है, इसको COVID हो चुका है, रिकावरी फेस में है, और इसके संग अपना अधार काड भी लेके जाएगा, कि कल कोई दूसरा केस्मा बने, पीसरा बात, जब COVID-19 से हम एस्म्टमेटिक हो जाते हैं, चौदा दिन बाद लिए को बीस दिन लगते हैं, तो COVID, पहले तो हमने पॉजिव रिपोर्ट पाँगी, उसके दीज दिम बाद और नेगटिव रिपोर्ट दोनों ही लेके जाएगा, और उसको जब देने के लिए जाएगा, मान लिए कि प्लाजमा डोनेट करना है, उस समय उसको COVID-19 के कोईवी सिंटम, फीवर या थोड़ बीखासी, कोई इंट्रेक्शन बॉड़ी में COVID-19 का नहीं होना चाहिए, की स्वीवात जी हाँ, आज हम देख रहे हैं कि इस मामारी में पाफी लोग रिकवर करते हैं, तो यह आता है कि जब इतने लोग रिकवर कर रहे हैं, तो यह लोग प्लाजमा क्यों नहीं दे रहे है मैं अपने शोर्ताओं को यह बताना चाहूंगी, की जिसमें लेडी जिनके बच्चे हैं, या जो मा बंच चुकी हैं, या आज कल आमने रेखा हैं की वो लोग भी जाती है, एक बर मैं भी गई की डोनेट करने के लिए, तो मेडिकल फील्ड में होते हैं, मुझे ही जानकार लेते हैं, हमें यह दी देखना है, जब हम PGI में इको भी हमारे पास आता है कि हमें प्लाजमा डोनेट करना है, तो यह नहीं कि वो आया हम दो का प्लाजमा लेकर रख लिया, नहीं, सबसे पहले हम एक एंटी बॉडी की टेस्ट करते हैं, उसके बाद को बोलते हैं कि आपक आपको COVID है, तीन मेने तक आपके बॉडी में एंटी बॉडी है, ठीके शायद इसलिए कहा गया है कि तीन मेने के बाद यह देखा गया है, जब कोई लोग प्लाजमा डोनेट करने के लिए गया है, तो बॉडी में उनके ब्लड में एंटी बॉडी की कमी थी, तो इसके जो भी प्लाजमा है करने के लिए आता है और उसमें हमゲी इन के लिए को काने के लिए आएगा उसका ही satis kanad ol До testing से हो जाती त्य कि करी था लेक्ति हम्हर ढौनर आया है दे क्योंगर moyen Baar वल ज़िए disability older ATS की उमर है 28 साल के बाद एंक 60 एंगे और अगर आप COVID से रिकावर हो जाते हैं, तो को भी मेल पार्टन प्लाज्मा दे सकता है. और हमें ये भी देखना है, जो बॉडी वेट इसमें हैं, कम से कम 50 kg से उपर होना चाहिए. तो ये सब जानकारिया हैं, तो इसके तहर अगर हम इन सब चीज़ों को पूरा करते हैं, तब ये हम प्लाज्मा दे सकते हैं. जी, बहुत ही अच्छी जानकारिया आपने दी, यही जो तही गाइडलाइन है, यह लोगों को पता नहीं है. जी, हाँ, मैं भी देख रही हूँ, तो बहुत अच्छा जो प्रश्न आपने लिया है, यही लोग मुझसे भी कहते हैं कि क्या दीजी हम दे सकते हैं, तो लोगों को समझाती हूँ, कि नहीं हम लोगों नहीं ती जानकारिया हैं, तो उसके अंतरगत यह जीज़े हैं, तब प्लाजमा ले लिया गया, गुरवत्ता भी प्लाजमा की होना बहुत जरूरी है, इसके लिए एबी टेस्टिंग, हीमोग्लोबीन, एंटिबॉडी ब्लेड में होना बहुत अवशक हैं, बहुत सही जानकारी दी आपने, आप से जुड़कर बात करने का मेरा यही मकसद था प्लाजमा की सही जानकारी लोगों तक पहुँचे, और मन के अंदर जो भी उनके भ्रम है, वो दूर हों, और लोग प्लाजमा डोनेट करें, दूसरों की भी जान बचाएं, क्योंकि रख्टदान की तरह प्लाजमा दान भी महादान है, जी बलकुल, बस बताना चाहूंग प्लाजमा देने से आपको कहीं भी कोई परिशानी नहीं होती, जो भी आप प्लाजमा देने के लिए जाएंगे, वो शरीर में जो भी आपका प्लाजमा लिया जाएगा, उसकी भरपाई एक हफते में अंदरी हो जाती है, तो प्लीज, प्लाजमा दान की मुहीं में साथ द कारी आपने दी बहुत बहुत धन्यवाद नीमा जी आपका जी नमस्कार मादी जी थैंक यू